हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। दोस्तों यह जो वीडियो है साइंस विषय का Physics चैप्टर का है और दोस्तों Physics चैप्टर में एक टॉपिक है, वह है यांत्रिक ऊर्जा। दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा के अंतर्गत दो ऊर्जाएं हैं, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, यानी कि काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। तो इसको आज समझने का प्रयास करेंगे इस वीडियो में और मैं आशा करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो देखने के बाद इससे कन्फ्यूज़न आपको दूर हो जाएगा और विभिन्न परीक्षाओं में इससे आने वाले प्रश्नों को आप आसानी से हल कर पाएंगे, आसानी से जवाब दे पाएंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो से पहली बार जुड़े हैं, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों कार्य द्वारा जो उत्पन्न ऊर्जा होती है ना, उसे यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। कार्य द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं और यांत्रिक ऊर्जा दो प्रकार की होती है। पहला गतिज ऊर्जा जिसको काइनेटिक एनर्जी बोला जाता है और दूसरा स्थितिज ऊर्जा जिसको पोटेंशियल एनर्जी बोला जाता है। अब दोस्तों ये दोनों को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इसको किस तरह से समझें। तो देखिए, गति के कारण, गति के कारण यदि किसी वस्तु में ऊर्जा उत्पन्न होती है तो वह गतिज ऊर्जा होती है और इसमें ऊंचाई के कारण उसका जी विरोध करता है तो इसमें स्थितिज ऊर्जा आ जाती है। दोनों को समझेंगे। ये देखिए, के ई बराबर जो होता है हाफ एम वी स्क्वायर होता है और पी ई बराबर जो होता है, पी ई बराबर एम जी एच होता है। ये फार्मूला से समझिए, ज़्यादा समझ में आएगा। इसमें द्रव्यमान है, इसमें भी द्रव्यमान है, लेकिन इसमें वेग है। वेग यानी किसी वस्तु में वेग आ जाता है और उसमें द्रव्यमान है तो उसमें गतिज ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है। किसी वस्तु में द्रव्यमान है और उसमें ऊंचाई है, उसमें जी भी काम करता है, तो ऐसे में इसमें स्थितिज ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है। अब देखिए इस फार्मूला के माध्यम से बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएगा जो numerical में पूछा जाता है। अब यहाँ कहेगा कि किसी वस्तु का द्रव्यमान बढ़ रहा है तो के ई पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो द्रव्यमान बढ़ेगा तो के ई भी यहाँ पर बढ़ेगा, गतिज ऊर्जा बढ़ेगा। वेग को बढ़ा रहे हैं तो गतिज ऊर्जा तेजी से बढ़ेगा। यहाँ भी वही बात है, द्रव्यमान बढ़ा रहे हैं स्थितिज ऊर्जा बढ़ेगा, ऊंचाई बढ़ा रहे हैं स्थितिज ऊर्जा बढ़ेगा। ऊंचाई घटाइएगा तो स्थितिज ऊर्जा घटेगा। देखिए यहाँ पर चूँकि यहाँ पर डायरेक्ट जो है समानुपाती है एम जी एच के, तो दोस्तों जो numerical में पूछा जाता है, प्रश्न पूछा जाता है एग्जामों में numerical संबंधित, वह पूछा जाता है इस ढंग से कि कहेगा कि दोस्तों वेग का जो है दुगना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा के गुना हो जाएगा। अब यहाँ वेग दुगना कर दिया जाए, टू भी का स्क्वायर करिएगा तो दुगने के चार निकलेगा, तो दुगना करने पर के ई के गुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। अब यदि वेग को आधा कर दिया जाए, यहाँ पर वेग को आधा कर दें यानी हाफ भी स्क्वायर कीजिएगा तो एक बटा चार निकलेगा, यानी के ई चौथाई हो जाएगा। के ई क्या हो जाएगा, चौथाई। यानी यहाँ कुल मिलाकर के यहाँ पर निकलता है कि यदि किसी वस्तु का वेग आधा कर दे तो गतिज ऊर्जा चौथाई हो जाएगा, किसी वस्तु का वेग दुगना कर दे तो गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाएगा, किसी वस्तु का वेग पाँच गुना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा पच्चीस गुना बढ़ जाएगा, है ना। यहाँ पर ये डॉट क्लियर। अब देखिए न्यूमेरिकल और भी ढंग के पूछे जाते हैं, जैसे कहेगा कि किसी वस्तु का द्रव्यमान है 25 केजी मान लेते हैं और उसका वेग है 10 मीटर प्रति सेकंड, तो दोस्तों इसका गतिज ऊर्जा क्या होगा, इस ढंग के इस फार्मूला में रख दीजिए, यहाँ रख दीजिए हाफ एम क्या है 25, है ना, भी क्या है 10 गुने दस हो जाएगा, भी का स्क्वायर है कट गया, पाँच से पच्चीस पच्चीस पच्चीसा से एगो जीरो, बारह सौ पचास जूल हो जाएगा। तो यहाँ पर इस ए, क्वेश्चन का जवाब कितना हो जाएगा, बारह सौ पचास जूल, जूल हो जाएगा, है ना। चलिए दोस्तों अब जो है स्थितिज ऊर्जा को समझते हैं। ज़्यादातर प्रश्न जो है स्थितिज ऊर्जा से भी पूछा जाता है, इसका उदाहरण पूछा जाता है। अब देखिए मैंने बोला आपको स्थितिज ऊर्जा में कि उस वस्तु में ऊंचाई होना चाहिए और द्रव्यमान तो होना ही चाहिए। तो अब देखिए बांध बनाकर इकट्ठा किए गए जल में कौन सा ऊर्जा होगा, तो बांध बनाकर इकट्ठा किए हैं जल तो उसमें ऊंचाई तो होगा ही, जी काम करेगा ही, जल में तो द्रव्यमान है ही, तो उसमें क्या हो जाएगा, स्थितिज ऊर्जा काम करेगा। तनी हुई स्प्रिंग में, स्प्रिंग को तानिए, तनी हुई स्प्रिंग में तो स्प्रिंग को ताने हैं, जी भी विरोध करेगा, ऊंचाई उसमें हाइट में परिवर्तन हुआ है, उसमें तो द्रव्यमान है ही, तो स्थितिज ऊर्जा होगा, है ना। इस ढंग से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप समझिए ना, आपका बेसिक यही हुआ कि जिस वस्तु में ऊंचाई आ जाए और उसमें जी भी काम करना चालू कर देता है और द्रव्यमान तो होगा ही, तो ऐसे वस्तु में स्थितिज ऊर्जा आ ही जाएगा। और एक चीज़ और याद रखिएगा, एच घटेगा स्थितिज ऊर्जा घटेगा, एच घटेगा स्थितिज ऊर्जा घटेगा, ऊंचाई माने ज़्यादा हो रहा है स्थितिज ऊर्जा बढ़ेगा। इसको आप कंप्लीट याद कर लीजिए, है ना। तो इस तरह के यहाँ पर बेसिक नॉलेज था। अब इसमें न्यूमेरिकल जो पूछा जाता है कि कहेगा कि किसी वस्तु का जो द्रव्यमान है वह मान लेते हैं दस के जी मानते हैं, और ऊंचाई जो है वह पच्चीस मीटर है, तो स्थितिज ऊर्जा क्या होगा, जी का मान भी वैल्यू भी नहीं रहेगा, तो जी को यहाँ पर रखना है नाइन पॉइंट एट, जी का मान कितना होता है नाइन पॉइंट एट मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, क्योंकि यह त्वरण होता है, है ना। तो यहाँ पर मान रखने से जो है इसमें आंसर आ जाएगा, सबके गुना कर दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। इस तरह से जो है न्यूमेरिकल पूछा जाता है स्थितिज ऊर्जा को एम जी एच से और गतिज ऊर्जा को हाफ एम वी स्क्वायर से, है ना। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि यह छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और बेसिक नॉलेज आपको मिल गया होगा ये गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, और पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में किसी खास टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।